Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Windows 11 का लेटेस्ट अपडेट आया है 24H2 और आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको इसको step by step download कैसे करना है और प्लस मैं इसमें बताऊंगा आपको इस step by step इसको इंस्टॉल भी कैसे करना है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती है और मुझे आप लोग की सपोर्ट की भी ज़रूरत है। आ, तो मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने एक ब्राउज़र पे आएंगे, Windows 11 insider preview download. जैसे इसको हम टाइप करेंगे तो आपको ये जो सेकंड वेबसाइट है इस पर आपको क्लिक करना है और जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास में कुछ एक ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पे विंडोज़ insider preview पे क्लिक करना है और आप यहाँ पे ये विंडोज़ 10 और स्लैश इलेवन insider preview इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ एक ऐसा इंटरफेस आने वाला है। उसके बाद में आप यहाँ सेलेक्ट एडिशन करेंगे और यहाँ पे आपको जो सबसे लेटेस्ट बिल्ड है जो कि 24H2 का है, आप इस पर सिंपली क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको कंफर्म पे करना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। जैसे कि मैं यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट करता हूँ। इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद में आपको कंफर्म पे क्लिक करना है और कंफर्म पे क्लिक करने के बाद में ये थोड़ा सा टाइम लेगा। उसके बाद में आपको एक यहाँ पे डाउनलोड का लिंक मिल जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट है ये माइक्रोसॉफ्ट की और आप यहाँ से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप एक सिंगल क्लिक में इसको ओपन कर सकते हैं। सिंपली आपको 64 बिट डाउनलोड पे क्लिक करना है और आप जब क्लिक करेंगे तो आपका सिंपली यहाँ से डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। आ, इसका ये डाउनलोड फाइल है four four point eight G B की डाउनलोड फाइल है। जैसा कि मैंने इसे ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, आ, बस मैं एक आपको दिखा रहा था इसको डाउनलोड कैसे करना है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है, नेक्स्ट स्टेप में आपको एक मिनिमम सिक्सटीन जी बी की pendrive चाहिए और उसके बाद में आपको रूफस सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है। रूफस ये सॉफ्टवेयर बूटेबल सॉफ्टवेयर है, इसको हम डाउनलोड करेंगे रूफस को। और रूफस को डाउनलोड करने के बाद में जैसे कि आप रूफस डाउनलोड कर लेंगे, 4.4 पे क्लिक करके आपको इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। 4.4 पे क्लिक करेंगे आप तो एक आपका ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। जैसा कि ये डाउनलोड हो रहा है, उसके बाद में आपको ये रूफस को डाउनलोड होने के बाद में आप यहाँ से ओपन करेंगे रूफस को और आपको क्या करना है, आपको एक सिक्सटी मिनिमम सिक्सटीन जी बी की pendrive होनी चाहिए, उससे कम पेन एट जी बी में तो ये होगा ही नहीं, एरर दे देगा स्टोरेज का। हाँ, जैसा कि ये रूफस ऑन हो गया, आपको मैंने ये सिक्सटी फोर जी बी के pendrive कनेक्ट करी है। इसमें आपको pendrive कनेक्ट करना है यहाँ पे और आपका जहाँ पे आपने डाउनलोड किया है I S O, जैसे कि आ, मैंने I S O को ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, ये वाला है Windows 11 insider preview. आप आ, जो मैंने डाउनलोड लगाया वही सेम चीज़ है, बट मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ था। आप यहाँ से ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद में आपको एम बी आर या जी पी टी आपका जो भी सेलेक्ट करना है आप कर लीजिएगा आपके सिस्टम के हिसाब से। वैसे G P T G P T ही करना है आपको। उसके बाद में क्विक फॉर्मेट करके यहाँ से आपको सिंपली स्टार्ट पे करेंगे। स्टार्ट पे करने के बाद में आप यहाँ से इसको pendrive को ईजिली बूटेबल बना लेंगे। स्टार्ट करेंगे और इंस्टॉलिंग का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। आप बूट मेनू पे आ जाएंगे और यहाँ से आपको अपनी pendrive को सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं ये यूएसबी सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप यूएसबी पे एंटर करेंगे। उसके बाद में आपका ये विंडो बूट होना ये स्टार्ट हो जाएगा। हम Windows 11 के सेटअप सेटअप मेनू पे आ गए हैं। हाँ, तो हमें यहाँ पे अब सिंपली लैंग्वेज को लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे इंग्लिश, और टाइम का टाइम फॉर्मेट भी सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करने के बाद में हम यहाँ से आ जाएंगे। यहाँ पे आपको कीबोर्ड का लेआउट सेट करना है, तो हम यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने Windows 11 का यूआई भी चेंज हो चुका है। जैसे कि लास्ट टाइम पे आपने देखा होगा जो सेटअप होता था वो थोड़ा मीन्स डिफरेंट टाइप का था, बट इस बार इन्होंने 24H2 में इन्होंने सेटअप का भी मेनू भी चेंज कर दिया है। उसके बाद आपने यहाँ पे एक दो ऑप्शन आता है, एक install install windows 11 का और एक रिपेयर माई pc का। तो जैसे कि मुझे विंडो install, अगर आपको रिपेयर पे कर रिपेयर करना है अगर आप, अगर आपको विंडो, तो आप रिपेयर पे क्लिक करके कर सकते हैं। अगर आपको न्यू विंडो install करना है तो आप install windows 11 पे क्लिक करेंगे और उसके बाद में आपको I agree पे करना है। I agree करने के बाद में आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। जैसा कि अब हम पार्टीशन वाले पे, पार्टीशन मेनू पे आ चुके हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें कितना पार्टीशन का भी कुछ चेंज हो चुका है इसमें। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें कितना पार्टीशन दिखा रहा है, तो हमें इसमें काफ़ी मतलब मीन्स ध्यान से करना पड़ेगा, ऐसा ना हो कि जिसमें हमारा डेटा हो वो ड्राइव हमसे गलती से डिलीट हो जाए। तो जैसा कि मैंने एक इसमें 24H2 का एक नया पार्टीशन बना लिया था कि जिससे मुझे मीन्स आसानी हो विंडो बूट करने के लिए, तो मैंने यहाँ पे 24H2 preview नाम से मैंने बनाया हुआ था नया ड्राइव। तो हम इस पर सिंपली जो हमने ड्राइव बनाई हम उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जब हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका रेडी टू install दिखा रहा है। अब यहाँ पे हम फिर से आपको यहाँ पे नेक्स्ट करना है और जहाँ तक कि आप यहाँ से अपने सिस्टम के स्पेसिफिकेशन चेक कर सकते हैं कि आप में ये कॉम्पेटिबल है या नहीं है। तो हम यहाँ पे यहाँ पे सिंपली install पे क्लिक करेंगे और इसके लिए भी मैंने एक वीडियो अपने चैनल में बनाई हुई है कि आप अपने विंडोज़ 24H2 को चेक कर सकते हैं वहाँ से कि आपके सिस्टम ये कॉम्पेटिबल है या नहीं है। तो हम यहाँ पे इसको आगे install पे क्लिक करते हैं। install पे क्लिक करने के बाद में देखें जैसे कि आपका ये इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो चुका है। और एज़ कंपेयर हम प्रीवियस प्रीवियस Version की बात करें तो ये मुझे ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ा सा फास्ट है। आ, उसके बाद में ये इंस्टॉलिंग हो जाए, इंस्टॉलिंग होने के बाद में हम देखते हैं इसमें और क्या चेंजेस है। बाकी अगर आपको इसमें चेंजेस देखना है तो आप मेरे वीडियो पे ज़रूर विज़िट करें, वहाँ वहाँ पे मैंने ऑलरेडी 24H2 के सभी फीचर्स की वीडियो बना दी है।
और मैंने काफ़ी देखने के देखने के बाद और यूज़ करने के बाद मैंने देखा है उसमें टेन प्लस न्यू फीचर्स हैं और सब के सब अमेजिंग फीचर्स हैं। अगर आप उसे वीडियो को देखेंगे तो रियली आपको आ, इतना वो नहीं करना पड़ेगा और आपको ईज़िली आप वो न्यू फीचर्स को देख सकते हैं। आ, तो ये जैसे कि ये इंस्टॉल हो रहा है। हाँ जैसा कि यहाँ पे इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। हाँ उसके बाद यहाँ से हम अपनी कंट्री को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से हम इंडिया सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे यस करेंगे। हाँ यस करने के बाद में थोड़ा सा वेट करना है। हाँ, उसके बाद में हम इसमें ऑन करते हैं। हाँ, यहाँ से आपको कीबोर्ड का एक लेआउट ऐड कर कर रहा है, आप इसको सिंपली यस करेंगे। यस करने के बाद में इसके अगर आपको लेआउट ऐड करना है तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको यहाँ से स्किप भी कर सकते हैं। स्किप करने के बाद में आपको यहाँ पे फिर से थोड़ा सा वेट करना है और हम इसको ये अपडेट चेक होने के बाद में यहाँ पे आपको सिंपली एक्सेप्ट पे करना है और एक्सेप्ट करने के बाद में यहाँ भी थोड़ा सा वेट करेंगे। उसके बाद ये देखिए जस्ट अ मोमेंट आ रहा है, फिर ये आपका देखिए जैसा कि ऑन हो गया है विंडो, ये विंडो ऑन हो रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा। आ, उसके बाद में जैसा कि आप देख देख सकते हैं यहाँ पे कर्सर आ गया है विंडो का और आपको यहाँ पे फिर से थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। आपको यहाँ पे आ, फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में फिर यहाँ पे आप एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे और एक्सेप्ट करने के बाद में देख सकते हैं आपका ये विंडो ऑन हो गया है। अब हम सेटिंग पे जाके देखेंगे इसका बिल्ड क्या है। आ जाएंगे आप यहाँ पे सेटिंग्स पे और सेटिंग्स पे आने के बाद में ये सेटिंग्स ओपन हो रहा है और यहाँ पे आप आएंगे सिस्टम और सिस्टम पे आने के बाद में यहाँ पे सबसे लास्ट में आएंगे अबाउट ऑप्शन पे। अबाउट ऑप्शन पे आने के बाद में जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 24H2 और बिल्ड वर्जन है 26058। अगर आपको इसमें और भी फीचर्स देखने हैं, इसमें क्या न्यू न्यू फीचर्स हैं, तो आपको ऊपर आई बटन पे मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें मैंने आपको टेन प्लस न्यू फीचर्स बताए हैं। ओके, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती हैं।